तेरी होके मरा।
हीरिए हीरिए आ।
सो, ये वाला स्टेटस क्रिएट करने के लिए गाइस हम सिंपली Alight Motion ऐप का यूज़ करने वाले हैं। अगर आपके पास Alight Motion नहीं है तो आप हमारे Telegram channel पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद गाइस आप लोगों को Alight Motion में दो Preset import करना है। देखिए यहाँ पे एक बुकमार्क Preset और एक एच डी आर इफेक्ट। तो इन दोनों को इंपोर्ट करने के लिए आप लोग को सिंपली गूगल या तो फिर क्रोम ब्राउजर पे जाना है एंड वहाँ पे जाने के बाद आप लोग को SB Tech Y T search करना है। सर्च करने के बाद फर्स्ट वाले वेबसाइट पे जाना, वहाँ पे जाने के बाद आप लोग को इस वाले वीडियो का पोस्ट मिल जाएगा, ठीक है। उस वाले पोस्ट को ओपन करना है एंड ओपन करने के बाद जो दोनों Preset है वो आप लोग को वहाँ पे देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ से इसको इंपोर्ट कर लेना है। और अगर आप लोग को Preset import करने में कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाना, वहाँ पे आप लोग को एक वीडियो का लिंक मिलेगा कि material डाउनलोड कैसे करें, वो वीडियो देख लेना, आप लोग को समझ में आ जाएगा। एंड गाइस Preset import कर लेने के बाद आप लोग को Alight Motion ओपन कर लेना है। और अगर आप लोग को Editing में और भी कुछ प्रॉब्लम आता है तो आप मुझे Instagram पर DM करना, मैं वहाँ पे आप लोग का रिप्लाई जरूर से करूँगा। अब गाइस यहाँ पे आप लोग जो बुकमार्क Preset import की रहोगे ये आप लोग को ओपन कर लेना है। एंड ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप लोग को कुछ लेयर्स मिलेगा, ठीक है। तो इनमें आप लोग को अपने फोटोज को रिप्लेस करना है। तो फोटो रिप्लेस करने के लिए यहाँ पे आप लोग को स्टार्टिंग पे आ जाना है और यहाँ पे जो फर्स्ट वाला लेयर मिल रहा है ये वाला, इस पे आप लोग को टैप करना है। यहाँ पे टैप करने के बाद कलर एंड फील पे आकर के इस वाले ऑप्शन पे एक बार टैप करना है, ठीक है। इसके बाद आप लोग का मीडिया ओपन होकर के आ जाता है। गाइस यहाँ से आप लोग को नाइन इंटू सिक्सटीन साइज वाला फोटो सेलेक्ट करना है। अगर आप लोग के फोटो का साइज नाइन इंटू सिक्सटीन में नहीं है तो पहले आप लोग को यहाँ से बैक आना है। पहले अपने फोटोज़ को आप लोग को नाइन इंटू सिक्सटीन में करना होगा, तो उसके लिए यहाँ पे प्लस पे टैप करके मीडिया पे आ जाना है और मीडिया में आने के बाद जिस भी फोल्डर पे आप लोग का फोटो रहेगा वो आप लोग को ओपन करना है। अब यहाँ से मैं कोई सा भी एक फोटो ले लेता हूँ, ठीक है। तो मैं कुछ ये वाला ले लेता हूँ। ये लेने के बाद आप लोग को यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप करके फिल कंपोजिशन एरिया के ऑप्शन पे टैप कर देना है। अभी जो फोटो है नाइन इंटू सिक्सटीन के साइज में हो जाता है। अब इसको आप जूम करना चाहो, सेंटर पे एडजस्ट करना हो तो इस पर टैप करके यहाँ पे मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आ जाना है। यहाँ से आप इसको स्लाइड वगैरह करके सेंटर पे कर सकते हैं, ठीक है। एंड जूम करना तो गाइस यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन पे आना है, यहाँ से आप इसको जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। एंड ये कर लेने के बाद आप लोग को इसको सेव करना है, तो सेव करने के लिए यहाँ पे टैप करना। इसके बाद एक करेंट फ्रेम एस पी एन जी का ऑप्शन मिलता है, इस पर टैप करके एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पे एक सेव का ऑप्शन आता है, तो सेव पे आपको टैप कर देना है। फोटो जो है नाइन इंटू सिक्सटीन के साइज में सेव हो जाता है। यहाँ से बैक आकर के इसको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद फिर से प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना है, दूसरा फोटो लेना, तो मैं कुछ ये वाला ले लेता हूँ। अब ये लेने के बाद फिर से आप लोग को थ्री डॉट पे टैप करके फिल कंपोजिशन कर लेना। अब इसको भी आप लोग को सेव करना है, तो यहाँ पे टैप कर करेंट फ्रेम एस पी एन जी पे टैप करके एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। फिर से यहाँ पे सेव का ऑप्शन आता है, तो सेव पे आप लोग को टैप कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दस बारह फोटोज को इस तरीके से नाइन इंटू सिक्सटीन के साइज में कर लेना है। जब ये हो जाएगा इसके बाद आप लोग को यहाँ पे फोटो रिप्लेस करना है। तो फर्स्ट वाले लेयर पे टैप करना है, यहाँ पे टैप करने के बाद कलर एंड फील पे आना है, यहाँ पे टैप करना।
अब आप लोग को यहाँ पे ऑल पे या तो फिर सेकंड नंबर पे Alight Motion का फोल्डर मिलता है, यहाँ पे आ जाना है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग को वो फोटो देखने को मिल जाएगा जो आप नाइन इंटू सिक्सटीन में कन्वर्ट किए रहोगे। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे फोटोज़ को कर रखा है। अब जो फोटो आप स्टार्टिंग में लगाना चाहते हैं वो आप लोग को सेलेक्ट करना है, तो मैं कुछ ये वाला ले लेता हूँ। यहाँ पे आप लोग को प्लस पे टैप कर देना है, ये जो फोटो है यहाँ पे रिप्लेस हो जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट वाले लेयर पे टैप करना है, फिर से कलर एंड फील पे आना है, यहाँ पे टैप करना, दूसरा फोटो लेना एंड यहाँ पे प्लस पे टैप कर देना है। फिर से आपको नेक्स्ट वाले लेयर पे टैप करना है, कलर एंड फील पे आना है, यहाँ पे टैप करना, देन थर्ड फोटो लेना है आप लोगों को कुछ इस तरीके से एंड यहाँ पे प्लस पे टैप कर देना है। याद रहेगा यहाँ पे आपको उसी फोटो को रिप्लेस करना है जिस फोटो का साइज नाइन इंटू सिक्सटीन में होगा। तो नेक्स्ट वाले पे टैप करना है, कलर एंड फील पे आना है, यहाँ पे टैप करना, फिर से नेक्स्ट फोटो लेकर के यहाँ पे आपको प्लस पे टैप कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग को यहाँ पे जितनी भी लेयर मिल रहे हैं ना, सभी में आप लोग को फोटो रिप्लेस करते जाना है। बस आप लोग को लेयर पे टैप करना है, कलर एंड फील पे आकर के यहाँ पे टैप करना है, देन फोटो सेलेक्ट करके आप लोग को प्लस पे टैप कर देना है, यहाँ पे रिप्लेस हो जाता है। तो इसको आप पूरा कंप्लीट कर लेना, मैं यहाँ पे एक एक करके बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। और जब ये कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद आप लोग को यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद जो आप सेकंड Preset import किए रहोगे एच डी आर इफेक्ट, ये आप लोग को ओपन करना है। एंड ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको छह लेयर देखने को मिल जाता है, ठीक है। इन छह लेयर को आप लोग को कॉपी करना है। तो कॉपी करने के लिए यहाँ पे किसी भी एक पे लॉन्ग प्रेस करना है, बाकी को भी सेलेक्ट करना एंड यहाँ पे टैप करके कॉपी सिक्स लेयर कर लेना है। फिर यहाँ से बैक आकर के बुकमार्क Preset ओपन कर लेना है एंड यहाँ पे टैप करके आपको फिर से यहाँ पे पेस्ट सिक्स लेयर कर देना है, ठीक है। यहाँ पे जो एच डी आर इफेक्ट है वो भी लग जाता है। अब ये होने के बाद भी आप लोग का वीडियो जो है पूरा कंप्लीट बन करके रेडी हो जाता है। वीडियो पसंद आ तो लाइक करना, चैनल को subscribe करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना एंड कमेंट करके जरूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। अब आप लोग को इसको एक्सपोर्ट करना है तो यहाँ पे टैप करके यहाँ से आप लोग को रिजोल्यूशन वगैरह अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है, देन यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना। आप लोग का वीडियो जो है गैलरी में सेव हो जाता है।